concepts पढ़ेंगे हमने last class में permutation combination वाले टॉपिक में chapter number 5 में permutation के कुछ questions करे थे और उन questions को करने के बाद हमें बहुत सारी चीज़े सवज में आई दी कि permutation में कुछ नहीं करना होता arrangement करना होता है arrangement का मतलब जहां कहीं भी order को preference दिया जाता है वहां पर हम बात करते हैं arrangement की और जहां कहीं भी order को preference नहीं दिया जाता है वहां बात करते हैं selection की माने combination की अर्रेंजमेंट के questions के लिए permutation में हमने कुछ practical questions कर दे थे और last class में हम लोगोंने questions करे थे numbers वाले ठीके ना अब आज उन numbers वाले questions को हम लोग आके बढ़ाएंगे और साथ में आज हम लोग करेंगे words वाले questions की बार ठीके ना चलिए आए शुरू करते हैं अपना ये बीश्म बैच जिसमें हमने बीश्म प्रतिक्या लिए कि भाई हम CA foundation में फत्रह हासिल करें करके रहेंगे और CA का बैच हम लोग इस बार बिलकुल CA foundation के exam clear करके रहेंगे कोशल द्यार जी गुड इवनिंग और जो जो बच्चे गुड इवनिंग है सभी को हमारी राम राम सी ओसी की राम राम ठीके ना कस्तुप श्रिवास्तव हेलो सर शंतो शौदरी हेलो सर दिविशा सिना गुड इवनिंग हा जी चलिए अभिशेद भगत गुड इवनिंग बेटा संतो शौदरी गुड इवनिंग बेटा चले आईए शुरू करते हैं कोशन तो बेटा जी लास्ट क्लास में हमने नंबर्स वाले कोशन करें थे एक कोशन में देता हूँ आपको करने के लिए और फिर हम कोशन को आगे बढ़ाएंगे कुछ कोशन के और प्रैक्टिस करेंगे रजनीश गुड इवनिंग बेटा अमेटी करके गुड इवनिंग सिधार्त संतोष जोधरी गुड इवनिंग अधिती बंसल गुड इवनिंग रिया ग्रवाल गुड इवनिंग रजनी श्रिंग गुड इवनिंग चलिए शुरू करते हैं तो कोशन के रहा है how many numbers how many numbers देखिए last class में हमने जो question करे थे उसमें करे थे बात हमने 100 से 1000 100 से 10,000 उसके बात हमने बात करे थे greater than 300 less than 1000 वाली बात करे थे उससे बात हमने बात करे थे greater than 300 but less than 1000 के questions की बात अब इस question को आगे बढ़ा रहे हैं और कोशिन की possibility में बढ़ाता जाओंगा उससे आपको समझ में आता जाएगा कोशिन को किस तरीके से treat करना है तो कोशिन के रहा है how many numbers greater than greater than 300 but less than 10,000 can be formed by using the digit by using the digit 0, 1, 2, 3 4 or 5 or 6 यह कोशिन है सर हाँ जी सर poll create करेंगे आज थोड़े time बाद लेकिन पहले कोशिन की possibility को समझ लेते हैं कोशिन कह रहा है how many numbers greater than 300 but less than 10,000 मतलब आपको number बनाना है 300 से बड़ा और 10,000 से छोटा बेटा 10,000 से छोटा और 300 से बड़ा मतलब हमें number बनाना है कुल मेराकर 300 से 10,000 के बीच का number बनाना है अब अगर मैं आपसे बात पूछू 300 से 10,000 के बीच का number बिटा जी मुझे ये बताइए कितने कितने date के number बनेंगे एक तो बनेगा 3 date का number और एक बनेगा आपका 4 digit का number बात सही है नहीं है एक बनेगा 3 date का number और एक बनेगा आपका 4 date का number 3 digit के number की बात करूँ तो number बनेगा 300 से 1000 के बीच का number और 4 date के number की बात करूँ तो आपका number बनेगा 1000 से 10,000 के बीच का number ये आपका बनेगा 3 digit का number और ये आपका बनेगा 4 digit का number इन दोनों को अलग अलग बनाने के answer निकलाएगा रिया अगरवाल जी ने आंसर दे भी दिया वेरी गूड आप लोग ट्राइ करते रहिएगा अगर आपका अंसर पहले आ जाएगा तो बिल्कुल ठीक है ना तो अब हम 300 से 1000 की बात करें नंबर्स हमने यहां नोट कर लिए 0, 1, 2, 3, 4, 5 और 6 यह नंबर्स हो गए अब अगर मैं यहां पहले प्लेस की बात करूँ पहले प्लेस की बात करूँ तो पहले प्लेस पे क्या आना चाहिए तीन या तीन से बड़ा नंबर आना चाहिए भई हमें नंबर बनाना है 300 से 1000 की बीच का तो पहले प्लेस पे तीन या किसी एक को fix कर दीजे मान लीजे 5 को fix कर दिया कर दिया हमने इसके बाद अब तो restriction गदम हो गई अब दूसरे प्लेस के लिए कि इतनी choice एक दो तीन चार पाँच और च्छे और तीसरे के लिए फिर किसी एक को fix कर दीजे next के लिए 5 तो यह नमबर बन गए 120 बास सवज में क्लियर हो गई बात यह बन गए हमारे नमबर 300 से 1000 के बीच के नमबर अब हम फिर दुबारा नमबर नोट कर लेते हैं जीरो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स अम नमबर बनाना है 1000 से 10 जहर की बीच का पहले प्लेस के लिए कितनी choices सब जीरो आ सकता है क्या सचाय पहले प्लेस के लिए कितनी choices सिक्स अब किसी एक को फिक्स कर दिया आप दूसरा किसी एक को फिक्स कर दिया आप तो पहले प्लेस के लिए कितनी choice सिक्स किसी एक को फिक्स कर दिया आप दूसरे प्लेस के लिए कितनी choice अब तो जीरो आ सकता है एक दो तीन चार पांच छे तो दूसरे के लिए again six choice फिर किसी एक को फिक्स कर दिया नेक्स के लिए five और next के लिए four तो यह बन गए 720 नमबर त अधिती बंसल आपने एट हड़नेड आंसर दिया था आप अपने गलती चेक करिए अमेती ने आंसर दिया था एट फटी बिल्कुल ठीक है दिविशा जी ने आंसर दिया था एट फटी बिल्कुल ठीक है कोशल दयाली जी ने आंसर दिया था एट फटी बिल्कुल ठीक है बा How many numbers, how many numbers greater than 300 but less than 30,000 can be formed by using the digit, by using the digit, 0, 1, 2, 3, 4, 5, ये question है आपका, आप लोग अपना, जो जो question try कर सकते हैं, वो question try करना शुरू कर दीजे, हाँ जी, question है आपका, how many numbers greater than 300 but less than 30,000, माने 300 से बड़ा और 30,000 से छोटा नंबर बना रहा है दोस्तों, 300 से बड़ा और 30,000 से छोटा, 300 से, 30,000 के बीच की बात कर रहा है, तो हम इसके टुकड़े कर लेंगे, ठीक है ना, ये question तेरे टुकड़े होंगे, इशालला, इशालला, वो अला हिसाब के ताब, ये इस question के हम टुकड़े करके रहेंगे, हरा आलत में, ठीक है ना, तो हम क्या करेंगे, 300 से, पहले, एक हजार की बात करेंगे, फिर एक हजार से, दस हजार की बात करेंगे, और फिर दस हजार से, तीस हजार की बात करेंगे, बास सबज में आगे, यहां पे बनेगा आपका तीन डेट का नमबर, यहां बनेगा चार डेट का नमबर, और यहां बनेगा पांट डेट का बात सफ़ज में आगए यह तीनों अलागळ बनाएंगे और उसके बाद इसे कर देगे हैं प्लस कर देगे है । सबसे पहले पहले ge too पहले वाले केश पह आजए यहाँ पहे जाय item है अगर आम यहां की बात कर रहे तो पहले प्लेस पे तीन या तीन से बड़ा नंबर आएगा मने थ्री चलेगा फॉर चलेगा फाइव चलेगा मने पहले प्लेस के लिए कितनी चोईस हो गई तीन किसी एक को fix कर दीजे मैंने माली जे 5 को fix कर दिया तो next place के लिए अब कितनी choice रहे जीरो आ सकता है, one आ सकता है two आ सकता है, three आ सकता है, four आ सकता है five choice और next के लिए कितनी हो जाएंगी four मतलब ये बन गए 60 numbers तीन डिजिट वाले तो हो गए सर, खदब इतनी बास सबको समझ में आ गए सर इतनी बास सबको समझ में आ गए चली, अब 1000 से 10,000 के बीच की बात करते है फिर दुबारा शुरू कर देंगे हाँ भई, पहले place के लिए कितनी choice यहां तो कोई restriction नहीं होगी क्योंकि 1000 से 10,000 के बीच की बात कर रहा है, तो पहले place पे 0 आ सकता है, सब 0 तो नहीं आ सकता चाहिए कुछ भी हो जाए, 0 पहले place पे कभी नहीं आएगा, तो पहले place पे 1 आ सकता है, 2 आ सकता है, 3 आ सकता है 4 आ सकता है, 5 आ सकता है तो एक दो तीन चार पांच चोईस नेक्स के लिए कितनी होंगी फोर और नेक्स के लिए कितनी होंगी थ्री तो यहां नमबर बन गए 300 ठीक है सर यहां नमबर बन गए 300 अब आजाएए 10 जार से 30 जार के बीच की बात नमबर्स को दुबारा यहां नोट के लेता हूँ 0, 1, 2, 3, 4, 5 बहुत ध्यान से देखेगा सर मैं अगर बात करूँ यह 30 जार से छोटा कह रहा है 30 जार से छोटा का मतलब यह हो गया 29,999 तक की बात कर रहा है 29,999 तक की बात कर रहा है सर यह पहला कोशन चल रहा है अभि शेक जी यह पहला कोशन चल रहा है बिल्कुल टेंशन मत लीजे इससे विदर ध्यान दीजे तो 29,999 तक की बात कर रहा है आपको 10,000 से 30,000 के बीच का नंबर बनाना है अब अगर मैं बात करूँ तो पहले प्लेस पे कौन कौन से नंबर यहाँ पे डिजिट आ सकते है 0 तो आई नहीं सकता, 0 को तो बात ही छोड़ देते है 1 आ सकता है, यस आ सकता है, 1 आ सकता है 31,2,45 तो यह क्या बना, 31,245 यह 30,000 से बड़ा नंबर हो गया माने पहले प्लेस पे, 0 आ नहीं सकता, 1 आ सकता है, 2 आ सकता है 3 आ नहीं सकता, 4 नहीं आ सकता, 5 नहीं आ सकता तो पहले प्लेस के लिए, you have only 2 choices आपके पास सिर्फ और सिर्फ दो चोईसे रोगनी कौन कौन सी वन और टू दो चोईसे किसी एक को fix कर दीजे इसमें सही कर सकते हैं है याद रखिएगा मैंने वन को fix कर दिया अब अब restriction ख़तम हो गई सर अब तो restriction ख़तम हो गई अब next place के लिए कितनी चोईज एक दो टीन चार पाच next के लिए four next के लिए three और next के लिए two ये कितने हो गए दो पंजे 10 40 120 240 240 numbers तो total answer कितना हो गया 600 सर सबको सबज में आ गया किसी का कोई doubt हो था बता ही अगर समझ में आ गया हो तो m type करे समझ में ना आया हो तो d type करे समझ में आ गया हो तो m type करे समझ में ना आया हो तो d type करे अभिशेग जी अराम से देख लीजे कहीं कोई doubt लग रहा हो तो पूछ लीजेगा समझ में आ गया हो तो m type करे समझ में ना आया हो तो D टाइप करें अभीशेथ जी को दिक्कत है अभीशेथ जी नंबर बनाना है 300 से बड़ा और 30,000 से छोटा नंबर बनाना है 300 से 30,000 के बीच पे, अब इसमें कितने-कितने डीट का नंबर आएगा इसमें एक तो 3-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D-D अब हम बात करें एक हजाव से 10,000 तो इसमें कोई restriction नहीं होगी पहले के लिए पांच दूसरे के लिए पांच फिर तीसरे के लिए चाहर फिर तीन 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 सो नंबर यह बन गए अब हम 10,000 से 30,000 की बात करें तो 30,000 का मतलब 29,000,999 बात करें सब्सक्राइब बनेगा 30,000 से बड़ा जो कि पॉसिबल नहीं है नमबर बनेगा 30,000 से बड़ा जो कि पॉसिबल नहीं है तो पहले प्लेस के लिए इसके बाद restriction घटम हो गई नेक्स के लिए कितनी चोई इन सब को एड कर दीजिए आंसर निकलाएगा सबंज में आ गया विशेक जी बाकी लोग जबाब में किसी का कोई डाउट हो तो डी टाइप करें और सबंज में आ गया हो तो एम टाइप करें किसी का कोई डाउट हो तो डी ऐड करें और समझ में आ गया हो तो एम टाइप करें मटने कितना लगता है अगर आगया तो एम टाइप करें समझ में ना आयो तो डी टाइप करें परश्रा देता हो करके दिखाइएगस बारेट करिए आ कुछ्येन है, हावनी नंबस, हावनी नंबस, less than 300 can be formed by using the digit by using the digit 0, 1, 2, 3, 4 option, पहला option 2, 4, 3, 4 पहला option 44 दूसरा option 40, तीसरा option 42 और चौता option नन अफ़ दीज पोल क्रिएट करिएगा सर पोल क्रिएट करिएगा इसमें इस कोश्चन में पोल क्रिएट करिएगा A, B, C, D चार option आपके बस कौन सांसर है इस सही होगा जल्दी से करके बताईए पोल क्रिएट करिएगा सर इसमें टेक्निकल टीम पोल क्रिएट करिएगा रिया जी ने आंसर दिया फर्टी फोर पोल शुरू हो चुका है सर A, B, C, D कौन सा आप्शन सही है अभी तेगे एक बच्चे ने बताया उसका नाम है रिया जी उन्होंने कहा हंड़ेट परसेंट अब लोगों ने A, B, C, D चारो अप्शन पर टाइप करना शुरू कर दिया कुछ लोगों का आंसर भी आ रहा है मोहन्स आईपियों का आंसर भी आ रहा है रिया अगरवाल जी ने आंसर A दिया जल्दी से बताईए जल्दी से समय खतम पीछे कदम मास्टर शेफ देखते हो आज कल समय खतम पीछे कदम वही वाली बात है समय खतम हो चुका है सर अब फटा-फट से शुरू करते हैं आदित्ति राज जी आदित्ति राज करे हैं B सिदार्थ करे हैं D आदित्ति जी तुक्य मत मारिएगा प्लीज बाकी सब सभी चलेगा अगर नहीं आता तो जबस्ती का पोल मत करिएगा लेकिन अगर आता है तब ही आंसर दीजेगा कोश्चन कह रहा है How many numbers less than 300 300 से छोटा नमबर बनाना बेटा 300 से छोटे कितने कितने डीट के नमबर बनेगे एक तो 3 डीट का बनेगा एक 2 डीट का बनेगा और एक एक डीट का बनेगा माने हम बनाएंगे एक से दस दस से सो और सो से तीन सो यह तो करेंगे यहां बनेगा एक डीट का नमबर यहां बनेगा दो डीट का नमबर यहां बनेगा तीन डीट का नमबर इन तीनों को अलग लग निकालेंगे answer निकल जाएगा अपमें आपी अब अगर हम एक date के number की बात करें तो यहाँ पहले place के लिए कितनी choice 4 सिर्फ 4 ही number बनेंगे यहाँ आजाएए, यहाँ पहले place पे 0 तो आनी सकता, बाकि यह 4 आ सकते 4, किसी एक को fix कर दीजे, next के लिए कितनी choice again 4 16 नमबस दुबारा उतार ले दाओ 0, 1, 2, 3, 4 अब इसमें आजाएए, यहाँ पहले place के लिए कितनी choice, हाँ जी 100 से 300 के बीच की बात करनी है यहाँ पहले place के लिए कितनी choice, सर, 0 तो आनी सकता 1 आ सकता है, सर आ सकता है 2 आ सकता है, सर आ सकता है 3, सर, 300 का मतलब फिर वही वाली बात, इस 300 का मतलब 200 99 तक की बात कर रहे है, मने पहले place में सिर्फ 1 आएगा और 2 आएगा, ना ही 3 आएगा, ना ही 4 आएगा, मने पहले place के लिए you have only 2 choices, कौन कौन सी, 1 और 2, किसी एक को fix कर दीजे, अब condition खतम हो गई, restriction खतम हो गई, next place के लिए कितनी choice, अब तो कोई भी आजाएगा, 1, 2, 3, 4 choice और next के लिए कितनी choice, 3 choice तो ये number कितने बने, 24 total answer कितना आगया 44 आदित्य जी सवज में आगया आदित्य जी सिदार जी सवज में आगया आदित्य जी समझ में आ गया हो तो M टाइप करें, समझ में ना आया हो तो D टाइप करें बिटा जी 100 से 300 के बीच में number बनाना है, बहुत ध्यान से तसली से समझना है 100 से 300 को मतलब 100 से लेके 299 तक की बात कर दो तो अब आप खुद देखो, यहां हमेशा पहले place पे कौन से number आएगा 0 आ नहीं सकता 1 आ सकता है, 2 आ सकता है 3 अगर पहले place पे आ गया है, यहां पे अगर मैं number लिख दू 3 और लिकूस क्या कर कोई भी number 1 और 0 तो यह number तो 300 से बड़ा बन जाएगा तो पहले place पे 1 आएगा या 2 आएगा नहीं 3 आएगा नहीं 4 आएगा तो पहले place के लिए you have only 2 choices कौन कौन सी, 1 & 2 किसी एक को fix कर दीजे क्योंकि repetition is not allowed हमने fix कर दिया, अब restriction घदम हो गई तो दूसरे place के लिए कितनी choice 0, 1, 3, 4, 4 बने 4 choices, फिर किसी एक को fix कर दीजे next के लिए कितनी choice, 3 choices तो total number बन गए 24 इनको add कर दीजा answer हो गया 44, सबको सबज में आ गया अविशेग जी अविशेग जी सबज में आ गया किसीका कोई doubt हो तो बताइए किसी का कोई भी doubt हो तो बताइए सबज में आ गया हो M type करिए, सबज में ना आया हो तो D type करिए कि समझ में आ गया हो तो एम टाइप करिए समझ में ना आया हो तो डी टाइप करिए आए अब एक अच्छा कोशन कराता हूं आपको कोशन है कुछ इस तरीके से हाव मेनी नंबर्स हाव मेनी नंबर्स ग्रेटर देन 2300 बट लेसेें थाकित वीहन्ब से तंथाग संटướcं तेनफ देंए दिविश्ध संट्स्ट इस ग sis पर Judge बार्ग से समाने 2 कुछ इस पर्मग सके लिए टुछुछ 750 इस ग्रूब खिर यूब ग्रक्टास टिविशिए नंबर्स लिए orig sandал जीरो वन तो थ्री फोर फाइव बड़ा अच्छा कोशन है सर बहुत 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 अच्छा कोशन है कोशन को बहुत ध्यान से समझेगा नो सर ओल क्लियर ठीक है कोशन को बहुत ध्यान से समझेगा बेटा जी बहुत अच्छा कोशन है बहुत अच्छा कोशन इस कोशन दिया भी है मैंने करने के लिए समझाएं भी मतलब यह लिखा भी है हम बैठके इसको डिसकस करते हैं कोशन के रहा है हाँ मैंनी नमबस ग्रेटर देन लेकिन हम इस को डिरेक्ट बिलकुल ही कर सकते हैं अगर हम इसके डिरेक्ट की बात करें यहां पर अरेज्ज्मेंट की सेट करने की बात करें तो यह पॉसिबल नहीं है ऐसा क्यों पहले रीजन सब लीजे फिर हम आगे बढ़ेंगे अगर मैं बात करूं हमारे पास नमबर अविलेबल है यह बहुत ध्यान से देखिएगा बहुत ध्यान से तसली से मेरी बात का जवाब दीजेगा अगर मैं बात करूँ तो आप कहेंगे पहले प्लेस पे दो या दो से बड़ा नमबर आएगा माने टू चलेगा, थ्री चलेगा, फॉर चलेगा, फाइव चलेगा टू, थ्री, फॉर, फाइव यही तो आप सोचेंगे, अच्छा, दूसरे प्लेस पे किसी एक को फिक्स कर दीजे, मान लिजे फाइव को फिक्स कर दिया दूसरे प्लेस पे, तीन या तीन से बड़ा नमबर आएगा यह तो कहेंगे आप, दूसरे प्लेस पे, तीन या तीन से बड़ा नमबर माने दो नमबर रह गए अगर आप 5 fix करते हैं तो लेकिन एक बास सोच के देखना अगर मैं नमबर बनाओं 4123 4123, क्या ये नमबर 200-1010 के बीच में आता है? बिलकुल आता है क्या 4000 23, 300-1010 के बीच में आता है? बिलकुल आता है, अब दूसरे बिलेश पर वन तो आ गया जबकि हम तो गहरे थें दूसरे बिलेश पर 3 या 3 से बड़ा नमबर आ रह चाहिए contradiction हो रही है हमारी बात contradiction हो रही है बास समझ में आ रही है तो इस लिए इस question को आप directly बिल्कुल नहीं कर सकते इस question को आप directly बिल्कुल नहीं कर सकते यह अच्छी तरह समझ दीजे 0 1 2 3 4 और 5 बहुत अच्छा question नहीं है तसली से समझेगा तो हम क्या करते हैं अगर आप इस तू को भूल जाओ तो हमें 300 से 1000 के बीच की बात करनी है 300 से 10,000 के बीच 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 है 300 का मतलब 2300 के अगर हम बात करें तो हम पहले 2300 का नियरेस्ट मने 2300 का नियरेस्ट क्या होगा 3000 तो हम इसको डिविजन कर लेते कुछ इस तरीके से 2300 से पहले 3000 तक की बात कर ले और फिर 3000 से डारेक्ट 10,000 की बात कर ले इस 3000 का मतलब क्या हुआ इस 3000 का मतलब हुआ 2999 तक की बात हो रही है यहां बनेगा चार डिजिट का नंबर यहां भी बनेगा चार डिजिट का नंबर बात समझ में आई या नहीं पहले यहां तक बताईए यहां तक किसी को कोई डाउट हो तो बताईए समझ में आ गया हो तो M टाइप करे समझ में ना आया हो तो D टाइप करे समझ में आ गया हो तो M टाइप करे समझ में ना आया हो तो D टाइप करे समझ में आ गया हो तो M टाइप करे समझ में ना आया हो तो D टाइप करे सь तीं उजार से 10,000 के क्यों? क्योंकि नंबर बनाना 2300 से 10,000 तक का तो हमने क्या करा? इसके तुकड़े कर लिया हमने पहले 2300 से निएरेस थाउसिंड बने 3000 तक लिया है अब बचे कितने? 3000 से 10,000 वो अलग बना लिया हमने इसमें क्या होगा ना इसमें रिस्टिक्शन ये वाली सेकिंड प्लेस वाली रिस्टिक्शन खतम हो जाएगी यहां तो रिस्टिक्शन रहेगी लेकिं यहां रिस्टिक्शन नहीं रहेगी बास सवज में आ रही है इसलिए हमने ऐसा किया अब अगर हम यहां पर आ जाए इसको अभी नीचे वाले को भूल जाएगा अब 2300 से 2999 तक की बात हो रही है तो पहले प्लेस के लिए कितनी चोईस सब टू या टू से बड़ा टू से छोटा वाने टू ही आना चाहिए पहले प्लेस के लिए यू है उनली वन चोईस नंबर टू अगर हम 2300 से 3000 की बात करें तो पहले प्लेस पर तो नंबर टू फिक्स हो जाएगा ना टू के अलावा कोई और नंबर नहीं आएगा नहीं जीरो आ सकता वन रख नहीं सकते टू ही आएगा थी रख नहीं सकते फोर नहीं रख सकते फाइव नहीं रख सकते माने पहले के लिए यहां आके बैट जाओ वह बैट गया माने पहले प्लेस के लिए यह वाली वन चॉइस विचिस नंबर टू अब तुम तो यहां बैटे रहोगो चुप चाप अच्छा अब दूसरे प्लेस पर आजाओ कि दूसरे प्लेस पर तीन या तीन से बड़ा नंबर आना चाहिए किसी एक को फिक्स कर दीजे मान लीजे मैं फॉर को फिक्स कर देता हूं अब आप तो देखिए यह भी डबल जी रहो यह भी डबल जीरो मनेयरिस्टिक्शन ओगई खे Mongol रिस्टिक्शन शुरू के दो की दो टो पलेसरशिस कि देश्टिक्शन ने पूरी कर देई अब अब तो कोई भी आए नेक्स प्लेस के लिए कितनी जोँए इस एक दो तीन चार और नेक्स के लिए कितनी चोइस तीन तो यह नंबर बन गए 36 यह नंबर बन गए कितने 36 अब दुवारा से नंबर को नोट कर लेते जीरो वन टू थ्री फूर फाइव ठीक है ना अब आ जाएए इस पर यहां पे पहले प्लेस के लिए कितनी चोइस सब पहले प्लेस पे तीन या तीन से बड़ा नंबर माने थ्री फूर फाइव की बात करेंगे तीन चोइस किसी एक को फिक्स कर दीजै फाइव को फिक्स कर दिया रिस्टिक्शन घदम हो गई अब तो कोई कहीं आए दूसरे प्लेस के लिए कितनी चोइस जीरो भी आ सकता है एक दो तीन चार पाच पाच चोइस चार च सब्सक्राइब तो टोटल नंबर कितने बन गए 216 किसको किसको सब्सक्राइब नहीं आया यह बताईए कि कोशन कह रहा है विटा कि तीन क्यों नहीं आएगा सर अच्छा यह पूछा था अभी शेख जी ने कोशल देयाल जी ने का अगर तीन को लेंगे तो तीन अजास से जादा बन जाएगा और हमको तीन बिटा तीन कहां ले रहे हुए हमने तीन लिया हीुए खाओ! हमने तो पहले के लिए। यहां पे पहलेस के सिर्भ नंबर तू चॉइल proportion रके हैं यह वह वह भी etedके कर दिया का हमने तीन लिया ही गां यहां पर अगर आएंगे तो नंबर तीन यह 7000 यह 345 iy तीन कोशन है यहां तक किसी का कोई डाउट हो तो बता दीजी सवज में आ गए सभी को बेटा नंबर फिक्स होने का मतलब यह होता है कोई ना कोई नंबर तो आएगा किसी ना किसी एक परसन को तो आपको यहां बैठालना पड़ेगा ना जो निग्रारी करें कि मैं आ गया भाई आप मेरे अलावा कोई नहीं आएगा दुबारा रिपीट नहीं नहीं चाहिए तो अगर मैं बात करूं यहां पर आ जाए तो पहले प्लेस के लिए नंबर टू चोईस हमने कहा आपको इन तीनों में से किसी ना किसी एक नंबर को तो यहां पर रखना पड़ेगा ना आपको इन तीनों में से किसी एक नंबर को यहां पर रखना पड़ेगा मैंने फूर को रख दिया मैंने किसको रख दिया फूर को रख दिया हैं यहां पर मैंने का फूर यहां पर आक आपने रखा फो रहे अब इसको भी फिक्स कर दिया भई यह वह वहां जाके बैढ़ गया अब तो डिस्टिक्शन गदम अब कोई कहीं आए एक दो तीन चार नेक्स के लिए चार फिर किसी एक को फिक्स कर दो गए मतलब वह यहां के बैढ़ जाए गा माली जीरो आगे बैढ गया अब नेक्स के लिए कितनी चोईज एक दो तीन तीन चोईज इस बास सवज में आई है नहीं आई हैं बास सवज में आगए सर अब शैक जी बता एं के लियर ओके बेटा जी का चली नेक्स कोशन की बात करते है तो गोश्चन बहुत सिंपल सा है कोशन के रहा है है, हाव मैनी, हाव मैनी नमबर्स फोर डिजित, हाव मैन नमबर्स फोर डिजित, कैन बी फॉर्म, बाइ यूजिंग दा डिजित, बाइ यूजिंग दा डिजित, 0152869, अभी कोशन में थोड़ असा कुछ और है, जड़ा ध्यान दीजेगा, पहला पॉइट, यह कहा रहा है, चाट डिजित का नमबर्स बनाना है, कितने डिजित का नमबर्स बनाना है, किन डिजित का यूजित करके, 0152869, मैंने का, अब शायद आपको ज़्यादा क्लियर होगा, अभी शेक जी ध्यान से देखिएगा, अब शायद आपको ज़्यादा क्लास में पढ़ी रहेगी, संतोष कुमार चैनल पे, आप जाके देख सकते हैं, अगर आप लेट आये हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आगी क्लास को एंज्योई करिये, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं अभी तक पढ़ाए, जो आपको समझ में मतलब नहीं आएगा तो आगी की चीज़ी समझ में नहीं है, ठीक है ना, आप इस कोशन पर ध्यान दीजे, अगर ये कोशन समझ में आएगा, तो आगे की सारी चीज़े आपको अपने आप समझ में आएगे बिलकुल दिमाग में टेंशन मत लीजे ठीक है ना चलिए तो कह रहा है दा नंबर ऑल्वेस चार्ट विट टूट पहले तो यह बताई कितने डीट का नंबर बनाना है एक दो तीन चार डीट का नंबर बनाना ह की डिजिट का यूज Ellis करना है एक जरोवान वान फाइफ टो एट और नैइंग का यूज करना है यह गिरा अंसितो pada किस और अन्वेस चार्ट विट टू तो यह चाहिए कि जब नंबर जो है, वो टू से स्टाट होना चाहिए, तो हमने का पहले प्लेश के लिए कितनी चोईश, अब तो कोई कहीं आ तो नेक्स के लिए कितनी चोईश, तीन और तीन चे चोईश, फिर किसी एक को फिक्स कर देंगे, नेक्स के लिए कितनी चोईस फाइट चोईस और नेक्स के लिए कितनी चोईस फूर चोईस आंसर कितना नमर बन गया 120 सबको समझ में आ गया बेटा जी जिसको जिसको समझ में ना आया हो वो डी टाइप करे और जिसको जिसको समझ में ना आया हो वो डी टाइप करे और जिसक को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करते रहें प्लीज यूट्व वालों को बता लगने च्छी जा रही है चली दूसरा पॉइंट आगा कि सेकेंड पॉइंट अगा या कि दन नंबर ऑल्वेश इस जा नंबर ऑल्वेश ends with six the number always ends with six पहले तो यह बता ही कितने डिजिट का नमबर बनाना है सर्फ फोर डिजिट का नमबर बनाना है एक, दो, तीन, चार कौन-कौन से डिजिट का यूज़ करना है यह लखे है कौन-कौन से जीरो, वन, फाइव, टू, एट, सिक्स और नाई अब यह कह रहा है अब यह कह रहा है the number always the number always ends with six मने यहाँ पर last में क्या आएगा six आएगा there is only one choice for the last place last place के लिए कितनी choice होगी only one एक ही choice होगी कौन सी number six number six को ठाक है यहाँ से काट दिया बिटा number six तुम्हें हमेशा last place पर रहना last के लावब किसी और place पर नहीं आना अच्छा जी अब बाकी के places को भरना होगा यहाँ पहले place के लिए कितनी choice क्या zero आ सकता है क्या पहले place पर zero आ सकता है बिलकुल नहीं आएगा क्यों आएगा पहले place पर जीरो कभी आई नहीं सकता तो पहले place पर वन आ सकता है आ सकता है वाइव आ सकता है टू आ सकता है एट आ सकता है आ सकता है शिक्स तो फिक्स हो चुका है नाइन आ सकता है आ सकता है तो पहले place के लिए आपके पास कितनी चोईस हो गई, five choices, किसी एक को fix कर दीजे, मालीजे two को fix कर दिया, अब, अब तो restriction घतम हो गई, अब तो पहले zero वाली restriction भी घतम हो गई, अब next place के लिए कितनी choice, एक, दो, तीन, चार और पाँच, again five choice, फिर किसी एक को fix कर दीजे, मालीजे nine को fix कर दिया, अब नेक्स के लिए कितनी चोईस फूर तो टोटल नंबर अफ चोईस कितनी हो गई हंड़ेट बास सवज में आई या नहीं यहां तक किसी का कोई डाउट हो तो बताइए अरे बहुत लोगों ने अंसर पहले ही दे दिया यहां तक किसी का कोई डाउट हो तो बताइए अगर डाउट हो तो डी टाइप करें और सवज में आ गया हो तो एम टाइप करें आपको फिर कभी बताऊंगा ठीक ना डी का मतलब डाउट से नहीं है किसी और चीज़ से बताऊंगा बात में फिलाल नेक्स कोईशन की बात करते हैं कोईशन के रहा है हाँ मैनी फोर डिजिट इवन नमबर आपकृ नमबर आपक की आपकृ औच की आपकृ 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 नमबर व्यूस नमबर पहले व्यूस नमबर हाँ जी सर बहुत द्यान से तसली से समझेगा कोश्चन को कोश्चन के रहा है हाओ मैंनी फोर डिजिट इवन नंबर बनाना है सर क्यों डरा रहे है अरे अच्छा चलो इवन नंबर अगर मैं काट दो मैं फोर डिजिट नंबर की बात करू तो आप क्या करोगे अरे सर तो तो कुछ दिक्कत नहीं है चार प्लिसिस कीचेंगे मैंने का बेटा अब even number की बात क्या तो even number में क्या होता है what is even number सर वो number जो 2 की टेबल में आते है ऐसे number को हम even number कहते है या ये कहे वो number जो 2 से divide हो जाते है पूरी तरीके से उन numbers को even कहते है या फिर हम ये कहे वो numbers जिनके last में 0, 2, 4, 6 या 8 आएगा कौन से place पे? unit place पे वो numbers क्या कहलाएंगे? even number जैसे अगर मैं आप से कहूं 325 क्या ये एक even number है? आप कहेंगे नहीं क्योंकि ये 2 से divide नहीं होता अच्छा मैंने का अब ये even number है yes sir even number है क्योंकि 2 से divide हो जाएगा मैंने का अब क्या ये even number है? नहीं sir अब ये even number नहीं क्योंकि ये 2 से divide नहीं हो पाएगा मतलब आप basically हमेशा unit place के number को देख रहे है अगर वो number 0, 2, 4, 6, 8 होगा तो तो वो number even number होगा और 0, 2, 4, 6, 8 नहीं हुआ तो वो even number भी नहीं होगा वो एक odd number होगा तो हम क्या करेंगे यहाँ पे? हमेशा यहाँ पे unit place को fix कर लेंगे भाई हमारे पास कौन कौन से number available है? एक बार 0 available है 0 fix कर लिया एक बार 2 fix कर लिया 4 नहीं है 6 fix कर लिया 8 नहीं है तो इसको रप कर दिया मतलब अब मैं वो number निकालना चाहरा हूँ जिनके last में 0 आता है तो वो even number अपने आप होगे जिनके last में 2 आता है वो even number अपने आप होगे जिनके last में 6 आता है वो even number अपने आप होगे अब जब 0 fix है यहाँ से देखिएगा जब 0 fix है तो पहले place के लिए कितनी choice? 6 और ने नेक्स के लिए पांच और नेक्स के लिए चार यहाँ पर एक ही चॉइस है आंसर होगया वन ट्वर्टी बास सफज में आगी सर आच्छा जब जीरो के अलावा कौने से नंबर फिक्स है तू कुर को हमने फिक्स कर दिया इक डी आप पहले ब्लेस के लिए कितनी सब जीरो आ नहीं सकता पहले प्लेस पे पहले प्लेस पे जीरो नहीं आ सकता एक दो तीन चार पांच चोईस किसी एक को फिक्स कर दीजे नेक्स के लिए अब जीरो आ सकता है पाइफ चोईस और नेक्स के लिए फॉर चोईस यहां पे एक ही कितने हो गए हंडेड बिल्कुल स हम six fix करेंगे तो same answer आएगा five five four one तो ये भी कितने हो गए hundred तो total number कितने हो गए three twenty अब आप जड़ा ध्यान दीजे अगर मैं last place पे zero fix कर रहा हूं तो पहले place के लिए कितनी choice है six लेकिन अगर मैं last place पे two fix कर रहा हूं तो पहले प्लेस के लिए कितनी choice है five ऐसा क्यों क्योंकि पहले place पे zero नहीं आ सकता और zero अगर आप यहां fix करते थे तो पहले place के लिए choice बढ़ जाएंगी लेकिन अगर यहां पे आप two fix करते हैं तो पहले place के लिए zero वाली restriction फिर भी रहेगी zero तो पहले place पे आई यहां तक किसी का कोई भी doubt हो तो बताइए सिदार जी को समझ में आ गया स्थार सवज़ में आ गया एंक रनीछ रिपज हो सकती है यह तक क्लियर हो गया अच्छा अगर इसी तरीकेसे यह यह गए यह कहता और नंबर तो हम क्या करते लास्ट पे one fix करते three fix करते five fix करते seven fix करते nine fix करते अपने आप यह answer निकल जाता अगर इसी तरीके से कहता divisible by five तो एक बार last पे zero fix करते एक बार last पे five fix करते दोनों को add कर लेते answer निकलाता भाई divisible by five में क्या होता है last place पे-उनिट प्लेस पे क्या आचीए या तो 0 आना चाहिए या फाइव शीए बात सबझ में आकर सबसाओ को अभिषेग जी किया कर अभी फॉँट बचा तो बता ही कि अभी शेख जी कोई unit place पे या तो 0 आए या 2 आए या 4 आए या 6 आए या 8 आए एक बार 0 fix कर दिया एक बार 2 fix कर दिया 4 था नहीं 6 fix कर दिया 8 था नहीं fix बस ये 3 एक बार fix कर दिये मतलब ये वो number है जिनके last पे 0 आता है कितने number वनेंगे 120 ये वो number है जिनके unit place पे 2 आता है कितने नमबर बनेंगे 100 यह वो नमबर है जिनके लास्ट में 6 आ था कितने नमबर बनेंगे 100 तो टोटल कितने नमबर बनेंगे 320 जब जीरो फिक्स होगा तो पहले प्लेस के लिए 6 चैक कर लीजिए एक बाद चाहे तो 0, 1, 2, 3, 5, 6, 9 जब जीरो फिक्स है तो पहले प्लेस के लिए कितनी चैक देखिए 3 और 3, 6 चैक ना फिर एक कम कर देंगे 5 फिर एक कम कर देंगे 4 तो 120 नमबर बनें ठीक है ना अब जब टू फिक्स है यह तो पहले प्लेस के लिए देखिए 0 तो आई नहीं सकता लेकिन 1, 3, 5, 6, 9 आ सकता तो 5, 20 किसी एक को फिक्स कर दीजे नेक्स के लिए अब 0 आ सकता है तो 1, 2, 3, 4, 5, 20 फिर किसी एक को फिक्स कर देंगे यह आपके digit वाले कोशन, नमबर वाले कोशन तो होगा एक ख़दब दोस्तों, अब हम बात करते हैं words वाले कोशन की, ठीक है ना, numbers वाले कोशन आप बिंदास होके करिएगा, सारे कोशन आपके होंगे, किसी भी बुक्स से करिएगा, सारे कोशन आपके होंगे, बिल्कुल, tension म बात करते हैं words वाले कोशन की, कोशन है, how many words, how many words, can be formed, how many words, can be formed, by using the letters of the word, by using the letters of the word, पहला point, और यह वर्ड कभी जिन्दी के भूल नहीं पाओगे, इस बात की guarantee देता हूं, details, सबसे पहले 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 point की बात करेंगे, फिर बाकी की बात आगे करेंगे, ध्यान से देखिए, कोशन के रहा है, how many words, can be formed, by using the letter of the word, details, बन्हें details के letters का use करके, आप कितने word बना सकते हैं, पहली बात, चाहें उसका meaning हो, या ना हो, चाहें उसका meaning हो, या ना हो, यह मत कहिएगा, सर पेपर में वो कोशन आ गया, तो क्या होगा, कि meaning होना चाहिए, ऐसा बेफकूफी का question नहीं आता, ठीक है ना, meaning हो या ना हो, द letters का use करे, तो पहले तो मुझे यह बताईए, यहां पे कितने letters available है, सर, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, तो अगर मैं आप से कहूं, यहां पे कितने letters available है, तो आप कहेंगे, सर, 7 letters available है, मैं कहूं बेटा जी, आप यह बताये, यहां पे कितने places का word बनाएंगे कितने digit वो कितने numbers का word बनाएंगे तो आप बनाएंगे seven letter का word ना मतलब आपके पास होंगे seven places सही है ना यह आपके पास क्या होंगे seven places होंगे इतनी बास समझ में आ गए अब पहले place यह आपके लिए letters हो गए इप्माली जी, यह क्या हो गए आपके letters, पहले place के लिए आपके पास कितनी choices, how many choices you have for the first place, D आ सकता है, आ सकता है, E आ सकता है, T आ सकता है, A आ सकता है, A आ सकता है, I आ सकता है, L आ सकता है, S आ सकता है, तो पहले place के लिए, how many choices you have, seven choices, बिल्कुल ठी, अब किसी ना किसी एक को तो यहां पर लाके रखना पड़े गा, किसी ना किसी एक को तो यहां पर लाकर रखना पड़ेगा ना मान ली जए हमने टी को लाकर यहां रख दिया ती यहां रख दिया मने टी फिक्स हो गया अब अब नेक्स प्लेस के लिए कितनी चोईस सरेक यह काम होगा जनल सी बाद है six स्वाइस मैंने का फिर किसी एक को लगए यहां रख दो एक को fix कर दिया next के लिए five four three two one माने seven into six into five into four into three into two into one that is equal to five zero four zero words माने इन letters का use करके seven letter के कितने word बनाए जा सकते पाँच जार चालिस words बनाए जा सकते हैं अब थोड़ा सा stop करते हैं से यहां पर बहुत ध्यान से समझेगा अब बात करते हैं एक चीज़ होती है factorial जो मैंने अभी तक आपको नहीं पढ़ाया factorial क्या होता है बहुत ध्यान से तसली से समझेगा हर चीज़ पढ़ाऊंगा बेटा बिल्कुल टेंशन फिर जाएगा आपको कोई चीज़ याद करने की जरूवत ही नहीं है factorial जैसे कहीं लिखा हुआ है 5 factorial यह यह आपने देखा होगा इंग्लिश में वर्ड हुर रहे वगर आता है इसे exclamatory का sign बोलते है इसे क्या बोलते है एक्सकलेमेटरी का sign बोलते है लेकिन math में यह symbol कराता है factorial तो हम यहाँ पे इसे पढ़ेंगे 5 factorial ऐसे भी लिख सकते है और ऐ इसे भी लिख सकते हैं दोनों का मतलब एक ही है इस factorial का मतलब होता है दोस्तों 5 into 4 into 3 into 2 into 1 मतलब जब तक 1 नहीं है जाएगा तब तर हम multiply करेंगे मतलब अगर मैं कहूं जैसे कहीं लिखा हुआ 8 factorial तो इसका मतलब क्या होगा 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 अगर कहीं लिखा हुआ 10 factorial इसका मतलब होगा 10 into 9 into 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 अगर कहीं लिखा हुआ 0 factorial 2 factorial तो इसका मतलब होगा 2 into 1 चाहे तो 2 लिख दीजे 3 factorial 3 into 2 into 1 0 factorial इसकी value 1 0 factorial की value कितनी होती है 1 बास सवज में आ गई अच्छा अगर मैं बात को ध्यान से समझेगा अगर मैं बात करूँ 9 factorial तो 9 factorial का मतलब क्या होगा 9 into 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 इसको 9 into 8 factorial लिख सकता हो या नहीं लिख सकता हो ध्यान से सोच के बताईगा क्या मैं 9 factorial को 9 into 8 factorial लिख सकता हो या नहीं लिख सकता हो सोच के बताईगा समझ में आया हो तो M टाइप करे, समझ में ना आया हो तो D टाइप करे मैं क्या 9 फेक्टोरियल को 9 इंटू 8 फेक्टोरियल लिख सकता हूँ बिल्कुल लिख सकता हूँ अच्छा, इसको मैं क्या 9 इंटू 8 इंटू 7 फेक्टोरियल भी लिख सकता हूँ क्या मैं इसे 9 इंटू 8 इंटू 7 फेक्टोरियल भी लिख सकता हूँ क्या मैं इसे 9 इंटू 8 इंटू 7 फेक्टोरियल भी लिख सकता हूँ बिल्कुल लिख सकता हूँ क्या मैं इसे 9 इंटू 8 इंटू 7 इंटू 6 फेक्टोरियल भी लिख सकता हूँ बिल्कुल लिख सकता हूँ, यह मेरे question पर depend करता है कि मैं उसे कैसे represent करूँ, लेकिन मुझे यह बता है, कि अगर कहीं 11 into 10 into 9 into 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 लिखा हुआ है, इसका मतलब मैं उसे short form में लिख सकता हूँ, 11 factorial सामने वाले को बता दिया, भाईया, यह एक 11 factorial है, factorial का sense मैंने बताया था, backward counting करते जाए, जब तक वरना आजा, तब तक multiple है होगा, बास सवज में आगे, अच्छा, अगर जैसे कहीं लिखा हुआ, 23 factorial, मैं इसे लिख सकता हूँ, 23 into 22 factorial, बिल्कुल लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ, बास सवज में आगे, अच्छा, लिखा हुआ, N factorial, अब क्या होगा, अरे सर, ये तो फस गए, सर आप तो numbers पर लाते लाते, N पर ले आए, सर N से मतलब क्या, N is a number, N एक number है, इसके अलावा कुछ नहीं है, तो हमें क्या करना था, भाई, अगर हम 11 factorial की बात कर रहे थे, तो 11 लिख रहे थे, माने पहले N लिख फिर एक काम 5, फिर एक काम 4, कब तक करते रहेंगे, जब तक बनना आजाए, कब तक करते रहेंगे, जब तक बनना आजाए, माने इसको लिखेंगे N, फिर एक काम N-1, फिर एक काम N-2, फिर एक काम N-3, फिर एक काम N-4, कब तक multiply करेंगे, जब तक बनना आजाए, अप्टो सो उन टू वन फोर थ्री टू वन आप कहेंगे सर यह वन कब आएगा आरे भाई तो हमें एन की वेल्यू बता तब बता देंगे वन कब आएगा ठीक है ना अगर मैं कहीं लिखू हूँ मालीजे अगर मैं लिखा एन प्लस थ्री फैक्टोरियल तो इसका मतलब क्या होगा सबसे पहले तो एन प्लस थ्री आएगा फिर एक कम एक कम क्या हो जागा क्या होगा एन प्लस टू फिर एक कम क्या होगा एन प्लस वन फिर एक कम क्या होगा एन तो चाहे तो मैं यहां पे एन फैक्टोरियल लिखके छोड़ सकता हूं चाहे मैं यहा आपके लग मीड चाहएंगर तो क्या होता सब्सेपहले क्या आगां ऐगा कि फिर एक कम. क्वा हुगा हिएंट माइनस 2 फिर एक कम क्या होगा से ले फिर एक कम तब तक मुल्टिप्लाइक करते रहेंगे यहां तक सबस्umbledо करें यहां तक किसी का कोई डाउट करें यहां तक किसी का कोई डाउट हो तो डी टाइप करें समझ में आ गया तो एम टाइप करें चलिए जी एम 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 वेरी गुड तो बेटा जी आज तक आज का क्लास यहीं तक रहेगी हम लोग नेक्स क्लास में इसके वर्ड्स वाले कोईशन्स करेंगे ये एक कॉंसेप्ट था चोटा सा मैंने आपको बढ़ा दिया और नेक्स क्लास पीज मिसमत करिएगा कल की क्लास क्योंकि कल की क्लास बहुत अच्छी होने वाली है बहुत सारी चीज़े आपको सीखने को बिलेगी नहीं नहीं आज की क्लास में हमने होल सोल ये सीखा कि नंबर्स वाले कोशन को किस तरीके से ट्रीट किया जाता है फैक्टोरियल क्या होता है फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है सिंबल को किस तरीके से रिप्रजेंट किया जाता है बाकी की क्लास हम लोग कल डिसकस करेंगे सेंट टाइम पर मिलेंगे आज के लिए थैंक यू वेरी मुझ दूस्तों थैंक यू वेरी मुझ नहीं बेटा जी यह सीए फॉंडेशन की क्लास एक बज़े नहीं होगी सीए में